Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous metaphysical poet John Donne की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है The Sun Rising. ये उनकी सबसे फेमस वर्क भी मानी जाती है। इसे 1633 में पब्लिश किया गया था उनकी कलेक्शन सॉन्ग्स एंड सॉनेट्स में। ये पोएम 30 लाइंस की है जो 3 10 लाइन स्टैंजा में बांटी गई है। फ्रेंड्स, इस पोएम की थीम है द अथॉरिटी ऑफ लव। इस पोएम में पोएट सन से बातें करते हैं, उनसे एक कन्वर्सेशन करते हैं, लेकिन ये कन्वर्सेशन कोई खुशी की नहीं है, बल्कि वो सन से कंप्लेन करते हैं। फ्रेंड्स, Sun Rising का मतलब होता है सूरज का उगना। तो पोएट यहाँ सूरज के उगने से, नए दिन के आने से खुश नहीं हैं, बल्कि सूरज से कंप्लेन करते हैं कि तुम रोज़ रोज़ क्यों मुझे और मेरी बिलवेड को परेशान करने आ जाते हो। तुम जाओ यहाँ से और किसी और को परेशान करो, मुझे और मेरी बिलवेड को अकेला छोड़ दो। फ्रेंड्स, John Donne एक इंग्लिश मेटाफिजिकल पोएट थे। उनका जन्म हुआ था 22 जनवरी 1572 में और उनकी डेथ हुई थी 31 मार्च 1631 में। वो अपनी sonnets, love poems, religious poems, elegies, songs और सेटायर सरमन्स के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस थे। उनकी फेमस वर्क्स में Death Be Not Proud, Valediction, a Forbidden Morning, The Flea, The Good Morrow, ये सभी पोएम शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। Busy old fool unruly sun, यानी पोएट सूरज को कहते हैं कि बिजी ओल्ड फूल, जो किसी के कंट्रोल में नहीं रहता है, उस सूरज से पोएट बात कर रहे हैं। Why dost thou thus, friends यहाँ पर कुछ ओल्ड इंग्लिश वर्ड्स का यूज़ हुआ है। डॉस्ट यानी इसका मतलब हुआ डू और दाउ यानी यू। तो पोएट कहते हैं कि तुम ऐसा क्यों करते हो। Through windows and through curtains call on us, यानी खिड़कियों और उन पर लगे पर्दों से झांक कर हमें जगाते हो, हमसे मिलने आते हो। आखिर तुम ऐसा क्यों करते हो old fool unruly sun. Must to thy motions lovers seasons run, यानी क्या तुम्हारे मोशंस, तुम्हारी मूवमेंट्स के अनुसार ही हम लवर्स को अपनी रूटीन बनानी होगी। जैसे जैसे तुम आओगे हमें भी वैसे वैसे ही अपनी रूटीन में चेंज लाना होगा। सॉसी पेडेंटिक रिच, फ्रेंड्स यहाँ पर पोएट सन को सुनाते हैं, उसका अपमान करते हैं कि तुम रूड हो, अब्यूजिव हो और इनसेंसिटिव हो। तुम्हें ना कुछ समझ आता है और ना ही तुम्हें किसी बात का कोई फ़र्क पड़ता है।
Go chide late school boys and sour prentices, यानी जाओ जाकर उन लड़कों का मजाक उड़ाओ जो स्कूल जाने के लिए लेट हो गए हैं, या उन अप्रेंटिसेस का यानी ऑफिस में काम करने वाले लोगों का जो अपने काम पर नहीं जाना चाहते हैं। जाकर उन्हें परेशान करो, क्यों मुझे परेशान कर रहे हो। Go tell court huntsman that the king will ride, यानी जाकर राजा के कोर्टियर्स को, उनके दरबारियों को, शिकारियों को बताओ कि राजा आज शिकार पर जाएंगे। Call country ants to harvest offices, और जो गांव के वर्कर्स हैं, किसान हैं, उनसे जाकर कहो कि वो जाकर फसलें काटना शुरू कर दें। Love all alike no season knows nor clime, यानी प्यार हर रूप में इन सीजन्स या क्लाइमेट से ऊपर है। बदलते मौसम का प्यार पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, वो चेंज नहीं होगा, तो तुम कौन होते हो। Nor hours days months which are the rags of time, साथ ही इस पर घंटों का, दिनों का या महीनों का, इन सब में से किसी का भी कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ये सब समय के पुराने क्लोथ्स की तरह हैं जो टाइम के साथ वियर हो जाएंगे, बीत जाएंगे, लेकिन प्यार पर इन सभी का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो हमेशा ऐसा ही रहेगा। Thy beams so reverend and strong, यानी तुम्हारी किरणें इतनी वर्शिप्ड और इतनी ताकतवर हैं। रिवरेंट का मतलब होता है होली, यानी जिसकी पूजा की जाए। तो क्या तुम अपनी किरणों को ऐसा मानते हो? Why shouldst thou think, ऐसा तुम्हें क्यों लगता है? I could eclipse and cloud them with a wink, यानी मैं उन पर ग्रहण लगा सकता हूँ, उनकी रोशनी को रोक सकता हूँ पलक झपकते ही। बस मुझे अपनी आंखें बंद करनी होंगी और मैं तुम्हारी रोशनी को रोक सकता हूँ। But that I would not lose her sight so long, मगर मैं ऐसा इसलिए नहीं करता हूँ क्योंकि मैं इतनी देर तक अपने बिलवेड को देखे बिना नहीं रह सकता। सिर्फ इसलिए ही मैं तुम्हारी रोशनी को, तुम्हारी बीम्स को नहीं रोकता हूँ। If her eyes have not blinded thine, यानी अगर उसकी आंखों की चमक ने तुम्हारी आंखों को ब्लाइंड नहीं कर दिया है, यानी जो मेरी बिलवेड की आंखें हैं वो तुम्हारी आंखों से भी ज़्यादा तेज़ी से चमकती हैं, तो अगर उन्होंने तुम्हें ब्लाइंड नहीं किया है, look and tomorrow late tell me, तो देखो और कल देर से मुझे बताना, इतनी सुबह मत आना बताने के लिए, थोड़ी देर से आना। Whether both the Indies of spice and mine, कि दोनों ही इंडीज़ यानी वेस्ट इंडीज़ और ईस्ट इंडीज़ जो मसालों के और माइन यानी खान के हैं, be where thou leftst them or lie here with me, वो वहीं हैं जहाँ तुम उन्हें छोड़ कर गए थे या यहाँ मेरे बगल में लेटे हैं।
Ask for the kings whom thou sawest yesterday, यानी जाकर उन राजाओं से मिलने को कहना जिन्हें कल तुमने देखा था। And thou shalt hear all here in one bed lay, और तुम्हें ये पता चलेगा, तुम ये सुनोगे कि वो सभी यहाँ इस बेड पर लेटे हुए हैं। यानी मेरे साथ जो मेरी बिलवेड लेटी हुई है वो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है और पूरी दुनिया उसी में है। दोनों ही इंडीज़ जो हैं वो उसमें समाये हुए हैं और सभी राजा जो हैं वो उसी का एक हिस्सा हैं। यानी मेरी बिलवेड जो है उसकी तारीफ़ नहीं की जा सकती, वो सबसे ज़्यादा स्पेशल है। She is all states and all princes I, यानी मेरी बिलवेड हर एक स्टेट हर एक किंगडम है और मैं उन सभी किंगडम्स का प्रिंस हूँ। नथिंग एल्स इज़, और कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता है, बस यही एक सच्चाई है। Princes do but play us compared to this, यानी बाकी के जो प्रिंस हैं, राजकुमार हैं, वो तो बस हमारी नकल करते हैं और हमारे प्यार का मुकाबला करने की कोशिश करते हैं, वो कुछ भी नहीं है। All honours mimic all wealth alchemy, यानी हर ऑनर लगता है मानो हमारी प्यार की एक सस्ती कॉपी है, बिल्कुल फेक है, और जितनी भी दौलत है वो सिर्फ एक बेकार कोशिश है अमीर होने की, क्योंकि जितनी अमीरी, जितनी दौलत मुझे इस प्यार से मिली है वो कभी भी किसी और को नहीं मिल सकती। Thou sun art half as happy as we, और अब पोएट सूरज को कहता है कि तुम सूरज, हमारी खुशी की आधी खुशी तुम्हें भी होनी चाहिए। In that the world's contracted thus, ये सोचकर कि ये दुनिया कॉन्ट्रैक्ट हो गई है और सिमट गई है हमारे इस कमरे में। दाइन एज आस्क ईज, यानी तुम अब बूढ़े हो गए हो और अब तुम्हें आराम से धीरे धीरे अपने काम करने चाहिए। And since thy duties be to warm the world, that's done in warming us, यानी क्योंकि तुम्हारी ड्यूटी है कि तुम इस दुनिया को वार्म रखो, गर्म रखो, और ऐसा तुम हमें वार्म रख कर भी कर सकते हो। तुम्हें इसके लिए ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये पूरी दुनिया हमारे इस कमरे में सिमट गई है। Shine here to us and thou art everywhere, यानी यहाँ हमारे पास शाइन करो, चमको, और इस तरह तुम पूरी दुनिया पर शाइन करोगे, तुम्हारी रोशनी इस पूरी दुनिया में चमकने लगेगी। This bed thy centre is, these walls thy sphere, यानी हमारा ये बेड तुम्हारा सेंटर है और ये जो दीवार हैं, ये जो वॉल्स हैं, ये तुम्हारे सोलर सिस्टम की बाउंड्रीज हैं।
फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। इस पोएम में पोएट सूरज को एक्यूज़ करता है कि वो सुबह सुबह रोज़ उसे परेशान करने आ जाता है, मगर साथ ही वो अपने प्यार की स्ट्रेंथ को भी बताता है कि किस तरह वो और उसकी बिलवेड, उन दोनों में ही पूरी दुनिया समाई हुई है और अगर सूरज उनके ऊपर शाइन करेगा, उन्हें वार्म करेगा, तो इस तरह वो पूरी दुनिया को ही वार्म कर रहा है, पूरी दुनिया पर शाइन कर रहा है। तो फ्रेंड्स, ये थी John Donne की पोएम The Sun Rising.